नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका मित्र विवेक बजाज, StockEdge और Elearnmarkets का फाउंडर। दोस्तों, सतहत्तरवां Face2Face में आपका स्वागत है और ये Face2Face में आग लगने वाली है। ऐसे तो मैं देखिए हर Face2Face में आपको बताता हूं कि बड़ा स्पेशल Face2Face होने वाला है, बट आज आपको सीट बेल्ट पहनना पड़ेगा, चेयर को पकड़ के रखना पड़ेगा, because आज जो डिस्कशन होने वाला है वो कहीं नहीं सुना होगा और कभी नहीं सुना होगा। और बड़ी मुश्किल से आज मुझे गेस्ट मेरे पकड़ में आए हैं, क्योंकि मुझे पता है कि यही इस डिस्कशन को सही अंजाम दे सकते हैं। दोस्तों, Face2Face आपको पता है कि एक इनिशिएटिव है छुपे हुए रुस्तम जो है, टैलेंट है, उनको पकड़ने की और उनका सही लर्निंग आप तक पहुंचाने की। अभी तक तो जर्नी बहुत अच्छी रही है और आशा करता हूं आप लोग सबके उस जर्नी का पूरा फायदा उठा रहे हैं। और अगर आप मेरे चैनल से अभी तक नहीं जुड़े हैं, Elearnmarkets के चैनल से, तो अभी जुड़िए, अभी सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और अपने कमेंट दीजिएगा जब ये वीडियो खत्म हो जाए तब। आज मेरे जो गेस्ट हैं वो भी कैलकाटा से हैं। आप देख रहे हो मैं ऑफलाइन Face2Face वापस चालू कर दिया हूँ। तो आज के जो मेरे गेस्ट हैं वो कैलकाटा से हैं और सालों साल से मार्केट में हैं, बल्कि मैं कहूँगा जनरेशन से मार्केट में हैं और बहुत अच्छे से समझते हैं कि मार्केट में चलता क्या है। दोस्तों, मेरे आज के गेस्ट हैं Sharad Jhunjhunwala.
नमस्कार।
शरद कैसे हैं?
बढ़िया, फर्स्ट क्लास।
शरद, ये एक बात तो समझ में आ गई कि इस लॉकडाउन के अंदर में पूरा लुक चेंज कर लिया आपने।
<laughs> यस,
<laughs> बहुत अच्छे लग रहे हैं, बहुत अच्छे लग रहे हैं, सूट कर रहा आपने।
पूरा ग्रे आ गया है।
हाँ।
पहले कलर वलर था, अब, अब पूरा ग्रे।
<laughs> तो ये तो ट्रेंड में है, लोग काफी रुपए खर्चा कर रहे हैं ये ग्रे हेयर लाने के लिए आजकल। तो आपके salt and pepper लोग।
या salt and pepper, that is what is called.
<laughs> दोस्तों, शरद को मैं कुछ टाइम से जानता हूँ और इनका परिवार भी stock market से है। इनके नाना जी नाना जी दादाजी बहुत stock market में काफी नाम था उनका, जितना मुझे याद है।
नाना जी, दादाजी बोथ
और Sharad Calcutta Calcutta stock exchange के फाउंडर मेंबर थे।
both were Calcutta founder members, stock exchange के फाउंडर मेंबर्स।
और शरद जो है वो कैलकाटा स्टॉक एक्सचेंज में पिट trading में भी काम किए हुए हैं। मेरा भी परिवार आपको जान, आप जानते हैं दोस्तों कि हम लोग कैलकाटा स्टॉक एक्सचेंज में काफ़ी एक्टिव थे। और मैंने देखा दोस्तों, यूनिक बात यह है, जो पिट trading में काम करता है ना, पिट trading मतलब जहाँ पर चिल्ला चिल्ली होती है, आपने गुरु मूवी में देखा होगा वो चिल्ला चिल्ली वाला सीन, आ, वो जो मार्केट में उस समय आए थे और मार्केट को उस उस तरीके से एनालाइज करते थे ना, वो अलग ही लेवल पे आज भी मार्केट में काम कर रहे हैं। क्यों शरद?
एग्जैक्टली, एक्चुअली जो उस समय काम करते थे उनके पास टेक्नोलॉजी नहीं था।
हम्म हम्म
So because of the lack of technology, the only thing which we use to read was emotion. और सामने वाला क्या करना चाह रहा है, सामने वाला पिट में बाय का बिट डाल रहा है, बट उसका इंटेंशन एक्चुअली सेल करना है।
हम्म
That we use to catch.
ये एक एज मिला और आज भी जब मैं मार्केट को देखता हूं तो हमेशा I try to read from the other side of the table. Screen पे प्राइस चल रही है, बट मैं ये सोचने की चेष्टा करता हूं कि वो लास्ट आधे घंटे का मूव या एक घंटे का मूव क्यों हुआ।
हम्म।
अभी बताता हूं, मतलब जो मैंने लास्ट डिस्कस भी किया था, लास्ट फ्राइडे को जो लास्ट हाफ एन आवर का मूव था, जिसमें निफ्टी तेरह हजार साढ़े सात सौ, आठ सौ, नौ सौ पे कंफर्टेबल था और दो सौ अढ़ाई सौ पॉइंट का फॉल आया तेरह हजार छह सौ तक, just before the budget,
हम्म। hmm hmm
the Friday before the budget.
Hmm.
Market वहां रिवर्स कर चुका था, 200 पॉइंट नीचे से ऊपर था, 13,700 से 900 पे ट्रेड कर रहा था, इट वाज क्वाइट कंफर्टेबल।
हम्म।
तो फिर वो आधी घंटा में वो बाजार क्यों गिरा?
हम्म हम्म।
What was the intent of the sellers to sell at that particular point of time?
Hmm.
Try to find out. नहीं सोचेंगे, नहीं आप आपने नहीं सोचा होगा या लोग नहीं सोचेंगे कि जब बाजार गिर चुका है 14,700 से और 13,700 से अब रिकवरी 13,900 के प्राइस पॉइंट पे है, बायर कंफर्टेबल है, बायर कंफर्टेबल है, सेलर या तो शॉर्ट कवर करेगा बट वो नीचे में उसको प्राइस हिट क्यों करेगा?
हम्म हम्म हम्म। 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 हम्म।
So that was from the and that is that was the moment when I said I am ultra bullish now, because the intent was to trap everyone showing that half an hour move.
हम्म।
और ये ये पिट trading सिखाया कि लोग आते थे और क्लोजिंग के टाइम पे उसको लेना है, but to create a panic he used to sell दस हजार शेयर।
हम्म।
उस समय तो दस हजार दस हजार क्वांटिटी भी बड़ा होता था, दस हजार कुछ भी कोई चीज का एक बेच के चला गया। उससे क्या होता था, कर्व trading जो पोस्ट मार्केट ट्रेडिंग्स होते थे उसमें एक पैनिक होता था।
हम्म।
क्या होता था, एक्स वाई जेड ने लास्ट में बेच के गया, कुछ न्यूज आने वाला है, और वो पैनिक चलता था और वो पैनिक में लोग अपना माल शायद बेच दिया करते थे कर्व में, और पता चलता था कि वील्ड में वही आदमी या उसका ग्रुप वो सारा परचेज होता था, और next day it used to be a gap up and exactly the same move happened on the budget.
हम्म हम्म। So दोस्तों, जैसा कि हमने कई वीडियो में डिस्कस किया है ना कि जो मार्केट आपको दिखता है वो वो मार्केट है जो आपको दिखाया जा रहा है, बट उसके पीछे में कुछ और ही चलता है जो कि आप एक नॉर्मल इन्वेस्टर उसको समझ नहीं पाते।
वो कभी नहीं होता है।
और मुझे लगता है कि शरद, शायद टेक्निकल एनालिसिस का ये एक लिमिटेशन है कि वो भी वही दिखा रहा है जो ऑपरेटर चाहता है कि लोग देखें।
यस, exactly and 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 you will have to appreciate कि आज टेक्नोलॉजी जिस लेवल पे चला गया है, आज ऑपरेटर इंस्टीट्यूशंस जो बायर जो बायर खुद बाय करना चाहते हैं या सेलर जो सेल करना चाहते हैं, वो भी इस इस चीज को जानते हैं।
हम्म।
They will give you false breakouts if they want to sell, they will give you false breakdowns.
हम्म। hmm.
जैसा मैं फ्राइडे की बात कर रहा हूँ, तेरह हजार सात सौ का लेवल पूरे दुनिया को पता था, तेरह हजार सात सौ, साढ़े सात सौ, उसको तोड़कर तेरह हजार छह सौ लास्ट हाफ एन आवर, और वो भी इतने फिरोशियस मोमेंटम के संग कि आदमी को सोचने का टाइम नहीं मिले, उसके लिए सिर्फ एक चीज रहे, सेल,
हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
सोचने का टाइम नहीं।
तो ये ये साइकोलॉजी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मार्केट वो टेक्निकल एनालिसिस और सॉफ्टवेयर्स में नहीं आता है। ये जो चीज़ शायद एक्सपीरियंस बोल सकते हैं इसको, या एक्सपीरियंस नहीं भी बोलें तो साइकोलॉजी ऑफ द मार्केट या मार्केट के पीछे क्या चल रहा है, that is very important.
सही है। तो दोस्तों आज का वीडियो में ना ऐसे तो बहुत कुछ चर्चा कर सकता हूँ मैं शरद के साथ में, बिकॉज इतना रिच एक्सपीरियंस है, बट आज एक स्पेसिफिक टॉपिक पे बात करेंगे जो कि है कि जब हम लोग चार्ट देखते हैं ना तो हम प्राइस को बहुत ज़्यादा वेटेज देते हैं, और मैं भी आपको बार बार बोलता हूँ कि भगवान तो अल्टीमेटली प्राइस ही है जिसको आपको देखना है। बट ये जो आपकी जर्नी है घर से लेके मंदिर तक जाने की, ये जो टाइम है जो कि एक और एक्सेस है जिस पर हम ध्यान नहीं देते हैं, जो है टाइम। और शरद ज्ञान फॉलो करते हैं और आज से नहीं कर रहे हैं, सालों साल से कर रहे हैं। इनको समझ में आता है कि ज्ञान का या समय का क्या एप्लीकेशन है मार्केट के मूवमेंट में। तो आज इनके साथ में पूरा डीप डाइव करेंगे, आ, आ, पानी के अंदर में डुबकियां मारेंगे और आपसे सीखेंगे कि ये समय जो सबसे बलवान है इसको अपने फेवर में कैसे किया जाए, ये आप बताएंगे। लेकिन उसके पहले थोड़ा आप अपने बारे में बताइए। I am very curious to know about you.
Nothing much to know about me. Well, I belong to, मतलब दोनों तरफ से दादाजी नानाजी का परिवार स्टॉक एक्सचेंज से ही था।
Hmm
बट मेरे father was not involve in stock market.
hmm
He went for his engineering and I lost him few months back, so now I have to say he was. He was gold medalist. वो गोल्ड मेडलिस्ट थे आईआईटी खड़गपुर से, and that time IIT Kharagpur was probably Harvard BTech के लिए।
hmm true. Hmm
तो 1968 बैच, सो मेरे मेरे पिताजी, एंड सो वो पढ़ाई का जीन आ गया। So I also did my CA, CFA and cost.
hmm hmm
So I am the 11th CFA of India and I ranked 11th in uh, cost accounting.
hmm hmm
So uh, all through rank holder and all things. So we are three brothers. So my younger brother is also an MBA, specialized from USA.
hmm
My youngest brother is a MIT. He was in London for 8 years.
hmm
Now he's back in Calcutta uh, doing his IT business. पर वही है खून, and I, I did lot of businesses in between, uh, from distribution to manufacturing.
hmm
In fact, my first business was manufacturing. I did very good manufacturing business. But you know, as I say, समय भी जो है ना, समय खींच के ले जाता है। तो मेरे लिए भी समय ने हमेशा अपना एक मार्क छोड़ा है।
हम्म
So I was very good in manufacturing, but then I had I faced an accident and I was handicapped for 2 years.
O
So मेरा वो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट बंद हो गया।
ओहो।
देन फिर वो डेस्टिनी ने डिस्ट्रीब्यूशन बिजनेस पे खींच के ले गया। सो बट अल्टीमेटली घूम फिर के क्या हुआ, जहाँ खून उबाल देता है ना वो वहीं आ जाते हैं। तो उसी पे वो था एंड नैक था, उसी पे पढ़ाई, उसी पे हमेशा यू नो एवरीवेयर बैंग वहीं हो रहा था। तो अब फिर घूम फिर के वहीं आ गए, 15-20 साल से इसी में।
वाह, क्या स्टोरी है, <laughs> जबरदस्त। ये तो नेटफ्लिक्स सीरीज बनने लायक है।
हाँ, नहीं, उतार चढ़ाव जो है वो ऐसा ही कुछ है।
बहुत अच्छा है। तो पंद्रह साल से आप मार्केट के अंदर में ट्रेड कर रहे हैं?
No, my first trade was 1992.
अच्छा, okay.
So on and off I have been trading all through, even when I was in manufacturing and I was trading all through.
या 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 Hmm
But uh, my Gann journey started, uh, I think, uh, 18 years back, when I was first, you know, introduced to what Gann is all about.
okay.
जब Gann के बारे में मेरे को फर्स्ट आइडिया लगा, and I'm talking about the time when there was no internet.
हम्म हम्म
उस समय, अभी तो क्या है कि आप कुछ भी गूगल करो तो बच्चों के लिए बहुत ईजी हो जाता है सब कुछ, बट उस समय यूएस में कहीं गैन एग्जिस्ट करता है वो इंडिया में पता भी नहीं चला होता था, क्योंकि दलाल स्ट्रीट आता था उसमें तो आप नॉर्मल टेक्निकल एनालिसिस आ जाए तो भी बहुत बड़ी बात है।
हम्म बहुत बड़ी बात, Correct.
And I remember I was the I was the I was I was the first buyer of E signal, ये ई सिग्नल नहीं, advance get, advance get.
advance advance क्या हाँ हाँ
Mohinder ji, Mohinder ji हमारे बगल में ही रहते थे, so good friend of mine, and वो आए और फिर एडवांस गेट लगा, बट वो हैंग नहीं आया, वो हैंग नहीं आया।
हाँ हाँ हाँ। हम्म
तो इंट्रोड्यूस सब चीज़ से ही टाइम टू टाइम रहे हैं, बट ये टाइम वाला जो फंडा है, ये एक suddenly a good friend of mine, उसने मेरे को ऐसे ही कुछ पेपर्स भेजे कि इसको रीड कर, इसमें कुछ है, and those were all mathematical calculations, कुछ फॉर्मूलाज थे, मैं उसको रख के छोड़ दिया।
हम्म हम्म हम्म
कुछ कुछ बेस भी नहीं है, कुछ उसके पीछे का बैकिंग भी नहीं है, क्या चीज़ पे आप क्या चीज़, और बोल रहे हैं मार्केट का है, मार्केट में कुछ ना कोई ग्राफ है, ना कोई चीज़ है, ना कोई प्राइस लिखा है, कुछ फॉर्मूला, कुछ जार्गन्स में लिखे।
हम्म हम्म
बंदा वॉज अ कस्टम्स ऑफिसर, मैं उसको आ, मतलब एक्नॉलेज करना चाहता हूँ।
हम्म हम्म
वो बंदा कस्टम्स ऑफिसर था, डीआरआई ऑफिसर था, एंड वो मेरे को पंद्रह दिन, बीस दिन, महीना भर में एक बार फ़ोन करता था, और कहीं ना कोई कोई बॉर्डर एरिया से फ़ोन करता था और बोलता था आज मैंने ये किया, आज मैंने वो किया, न्यूज़पेपर में पढ़ा होगा, मार्केट का क्या लगता है।
हम्म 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 हम्म
वो पेपर पढ़ा, उसका क्वेश्चन क्या होता था, वो पेपर पढ़ा सर?
हम्म हम्म
नहीं पढ़ा। उसको पढ़, उसमें कुछ है, उसमें टाइम के बारे में कुछ है, तुम पढ़ के बता। Because he had faith and he knew knew my background, academic background, तो उसको लगा कि बंदा क्रैक करेगा तो यही करेगा।
हम्म
धीरे धीरे पढ़ना चालू किया उसको। तो ज्ञान का ना एक परमानेंट डेट्स का साइकिल है, उसमें कुछ परमानेंट डेट्स लिखे हैं which depends on certain natural law.
हम्म हम्म
तो उसको पढ़ते पढ़ते लगा कि मार्केट में जो मेजर मूव्स हो रहे हैं वो इसके दो चार दिन एक दिन आगे पीछे ही हो रहे हैं। तो उसको नेक्स्ट बार बोला कि सर कुछ तो दिखा है मेरे को, समझ में आ रहा है, बट मैं और देखता हूँ। So my Gann cut it short, तो ज्ञान का जर्नी वहां से चालू हुआ कुछ अठारह बीस साल पे, जबकि बाकी कुछ मेरे पास डॉक्यूमेंट्स और डेटाज नहीं हुआ करते। तो वो कोड़ा कोड़ा, फिर वो क्या हुआ कि वो परस्यूट में कुछ कभी खोज के निकला, कभी कुछ खोज के निकला, और वो यहां तक पहुंच गया। ये है मेरा ज्ञान का जर्नी।
उसके बाद तो अब तो खैर चीज़ें बहुत आसान हो गई। सो अब तो आप as I tell my students also कि आप आराम से पहले ओरिजिनल बुक्स मंगा लो ज्ञान का लिखा हुआ और फिर पढ़ो।
सो ज्ञान वाज अ ये पर्सन थे कोई?
W D Gann was a person born in 1878.
1878
1878. So historically, uh, Albert Einstein was born in 1877, eh, 1879.
अच्छा।
तो मैं आपको पीयर कंपैरिजन बता दिया कि आइंस्टाइन के आइंस्टाइन से एक साल सीनियर थे एज में, ये उस समय की बात है।
हम्म।
और हिस्ट्री में कोई रिकॉर्ड नहीं है उसके पहले कोई ट्रेडर का चर्चा। So the first book written by W D Gann in 1923 is the first book ever written by any stock trader available in the world. इसके पहले नहीं है। जेसी लिवरमोर एक साल सीनियर थे, वो 77 में बॉर्न थे, बट उन्होंने अपने इतिहास काल में कभी किताब नहीं लिखी।
हम्म।
एक किताब जो उनकी है वो भी किसी दूसरे ने लिखी थी उनके टाइम साइकिल पे, बट वो काफी लेट से, I think it was in late thirties. So W D Gann was the first successful trader to have ever written a book.
Hmm,
So ये है W D Gann, and he was a very successful trader. उनका इतिहास बहुत बड़ा है, we will be wasting time talking about him. लोग आजकल तो गूगल है, देख सकते हैं।
हम्म, हम्म, सो, uh, तो अपने gann theory में नहीं जाएँगे बिकॉज मुझे लग रहा है कि हो सकता है कि लोगों को थोड़ा gann theory कॉम्प्लिकेटेड लगे, बट मैं जो कोर सब्जेक्ट है जिस पे मैं आपसे चर्चा भी कर रहा था वो है टाइम।
हाँ, टाइम, यस।
जो आपने मुझे बहुत अच्छी बात बोली थी कि महाभारत में भी
देखिए टाइम, अभी आपने, आपने जैसे स्टार्टिंग में बोला भाव भगवान है,
हम्म,
बट आई थिंक दुनिया में कोई भी इंसान इस चीज को भी इस चीज को जरूर मानेगा कि समय सब समय प्रधान है। हम बोलते हैं ना समय प्रधान है, तो अगर भाव भगवान है तो समय प्रधान है। भगवान, भगवान श्री कृष्ण का भी समय जब अच्छा बुरा आया था तो ये सारा कार्यकाल हुआ था।
हम्म,
तो समय भगवान को आप प्राइस, प्राइस को भगवान बोल दो, पर भगवान का भी समय आता है। और मैं इसको बहुत छोटे से मैं डिफाइन करता हूं आपको, आपको मजा आएगा। ये चुटकुला मैं सबके संग शेयर करता हूँ।
हम्म, हम्म।
कलकत्ता में वो गोल मंदिर है,
हाँ, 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 हाँ।
आप मंगलवार जाओ उसमें लाइन लगाना पड़ता है।
हाँ, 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 हाँ।
काली मंदिर में मंगलवार जाओ लाइन लगाना पड़ता है, बाकी दिन एकदम खाली रहता है।
हाँ। हाँ, करेक्ट।
मंगलवार को इतना भोग लगता है कि शायद भगवान को डिसेंट्री हो जाए, बाकी दिन भगवान भूखे रहते हैं।
<laughs>
तो भगवान का समय आया कि नहीं? मंगलवार भगवान का समय, भगवान का अच्छा टाइम है, बट बाकी सात दिन छह दिन तो नहीं है।
लोग पूछ भी नहीं रहे हैं, दूर से जा रहे हैं तो गाड़ी से भी नहीं उतर रहे हैं, बस ऐसा किया और चले गए। समय भगवान का भी आता है, समय सबसे प्रधान है। महाभारत में जिसको हम बोलते हैं मैं समय हूं और घूम रहे, तो मार्केट का भी समय है और हर इंसान हर चीज का समय है।
हम्म।
जब हम जिस ब्रह्मांड में रह रहे हैं, जिस यूनिवर्स में रह रहे हैं, और हम दो चीज को यथार्थ देख रहे हैं, सूर्य और चंद्रमा को।
हम्म, हम्म,
दिन होता है, रात होता है, कोई डिफाइन नहीं कर सकता है, कोई साइंस नहीं बोल सकता है कि नहीं, या कोई सॉफ्टवेयर आपका जो प्राइस एक्शन बताता है वो नहीं बोल सकता है कि नहीं मैं दिन को चेंज कर दूंगा और रात को चेंज कर दूंगा या साल को चेंज कर दूंगा।
हम्म, हम्म।
So there are certain natural phenomenon जो यथार्थ है और वो रहेगा। अब आप ज्ञान एक ऐसा आदमी था जो बोला कि अगर नेचुरल फेनोमेनन में सब कुछ रिपीटेटिव है तो स्टॉक्स का, मार्केट्स का, कमोडिटीज का प्राइस जो है वो भी रिपीटेटिव क्यों नहीं है। और उसने उस फॉर्मूला को ब्रेक किया। And he could, he was the person to even tell कि एक्स डेट पे, एक्स टाइम पे इस चीज का एक्स प्राइस होगा, तो होता था। और ये इतिहास में है, टिकर मैगजीन में उसका लाइव इंटरव्यू छपा हुआ है वॉल स्ट्रीट में, जब उसने प्रेडिक्ट कर दिया दो महीने पहले कि सितंबर 1909 wheat contract will sell at 1.20। उस दिन सुबह 1.08 है और वीट कॉन्ट्रैक्ट में 15% का ऊपर नीचे आना नॉट पॉसिबल।
हम्म, हम्म।
लोगों ने उससे 12 बजे जब पूछा कि 1.08 है और आप तो बोले कि आज क्लोज में 1.20 होगा, And he was by that time he was already famous, So the entire media glare was there.
हम्म। hmm. Hmm, hmm.
He only said one thing, I don't know what the price is now.
Hmm.
At 4 o'clock it should trade at 1.20. इतना कॉन्फिडेंस था बंदे में।
हम्म, हम्म, हम्म,
और फिर उस तीन घंटे में फैमिन का न्यूज आया और उस दिन का क्लोजिंग और हाई 1.20 ही था।
बाप रे।
और ये उसका सिर्फ, I am getting goosebumps when I talk about him, I get goosebumps. तो वो वो बंदा सिर्फ ये एक चीज नहीं, मतलब एक बार नहीं, ऐसा हजारों इंस्टेंस है जब उसने बोल दिया इस दिन में ये प्राइस ये रहेगा। So he had this formula of L H S is equal to R H S.
L H S is equal to R H S.
जब हम तो मैथ में मैथ्स में पढ़ते हैं, मैथमेटिक्स में, left hand side is equal to right hand side, hence proved.
हाँ, हाँ।
तो उसके पास वो फॉर्मूला था जहां वो लिख देता था कि इस टाइम में इस प्राइस को होना जरूरी है, हेंस प्रूव्ड, वो होगा, वो प्राइस मैच करेगा वहां पे, टाइम और प्राइस दोनों आके मैच।
हम्म, हम्म, हम्म।
सी प्रॉब्लम क्या है कि हम सब ग्राफ देखते हैं, आप भी देख रहे हो, आप भी प्राइस एक्शन पे ही बात करते हो, सारा सॉफ्टवेयर प्राइस एक्शन पे है, पर ग्राफ का दो एक्सिस होता है, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। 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 जी।
एक्स एक्सिस पहला एक्सिस है, कभी वाई एक्सिस एक्स एक्सिस का ग्राफ सुने हो?
नहीं।
एक्स एक्सिस पहले बोला जाता है, फिर वाई एक्सिस बोला जाता है। और एक्स एक्सिस पे क्या होता है? टाइम।
टाइम।
वाई एक्सिस पे क्या होता है? प्राइस।
हम्म।
पर आप जब प्राइस एक्शन का या बात करते हो या कोई भी चीज का बात करते हो, no one mentions about X axis.
हम्म,
आप उसको दर्जा पहला दिया गया है, जिसे हम बोलते हैं ना बड़ा भाई बाप, सबको दर्जा पहले दिया जाता है, दर्जा पहले दिया गया उसको एक्स एक्सिस।
हम्म।
पर जब बात करते हैं और आप इंपॉर्टेंस देते हो तो खाली वाई एक्सिस को देते हो।
हम्म, हम्म,
ज्ञान ने दोनों एक्सिस को इंपॉर्टेंस दिया है, बट अपना अपना चर्चा जो अपने कर रहे हैं वो है importance of X axis, why people are ignoring X axis, और एक्स एक्सिस को कैसे कम से कम तरीके से हम अवेयर करा सके लोग और उसको यूज कर सकें।
हम्म, हम्म, हम्म।
That is our, as we discussed, is the core point of discussion.
Absolutely, absolutely जी। सो, उसी पे बात आगे बढ़ाते हैं कि जब वाई एक्सिस देखते हैं, प्राइस देखते हैं, तो उसके एक सपोर्ट और रेजिस्टेंसेस और उसके बिहेवियर को समझना रिलेटिवली ईजियर है। समय को कौन समझ पाया है? तो
अच्छा क्वेश्चन है। देखिए, एग्जैक्टली जैसा आप प्राइस के लिए सपोर्ट रेजिस्टेंस बोलते हो, अगर मैं आपको समय का भी सपोर्ट रेजिस्टेंस बता दूं,
हाँ। हम्म,
I am not going about you know individual individual calculation कैसे करना है हर स्टॉक का, निफ्टी का या कोई भी इंस्ट्रूमेंट का। Basically this applies to anything, any contract.
हम्म, हम्म,
ये समय और प्राइस है, ये ज्ञान का फंडामेंट फंडा जो है वो हर कॉन्ट्रैक्ट पे एप्लीकेबल है,
हम्म,
पर हम उस पर ज़्यादा डिटेल्स में नहीं जाते हैं। मैं आपको नेचुरल एक बहुत छोटा छोटा बता देता हूं कि अगर मैं सपोर्ट रेजिस्टेंस आपको टाइम का बता दूं और आपके एक्स एक्सिस में चार पांच लाइन्स टान दूं कि ये लाइन टान दीजिए आप और ये आपका सपोर्ट और रेजिस्टेंस है।
हम्म, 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 हम्म।
भाई आप क्या करते हो जब आप प्राइस एक्शन की बात करते हो तो आप भी तो लाइन टानते हो ना, आप भी आप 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 हॉरिजॉन्टल लाइन टानते हो, मैं आपको वर्टिकल लाइन टानने बोल रहा हूं, इतना ही डिफरेंस है।
लाइन ही टानता हूँ, सपोर्ट है, करेक्ट।
अब आप हॉरिजॉन्टल लाइन को टानने के बाद ट्रेड कैसे करते हो, अपने उस पर आते हैं, आप ट्रेड कैसे करते हो?
हम्म,
आप आपने सोच लिया कि ये मेरा सपोर्ट है, ये रेजिस्टेंस है।
हम्म,
पहले आप सपोर्ट तक अगर प्राइस आता है पहले आप वेट करते हो, सपोर्ट पे उसका क्या बिहेवियर है उसको देखते हो, वहां पे अगर कोई रिजेक्शन है तो आप उसको ट्रेड करते हो, इन द सेंस आप बाई करते हो।
हम्म, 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 हम्म,
आप एग्जैक्ट अपोजिट करते हो रेजिस्टेंस के संग। जब रेजिस्टेंस को प्राइस, रेजिस्टेंस पे प्राइस जाता है और आप देखते हो वहां रिजेक्शन हो रहा है तो आप उसको सेल करते हो, ठीक है।
हम्म, हम्म, ट्रू।
अच्छा, लोग कंफ्यूज हो जाए उससे पहले ही मैं इसको कवर कर देता हूं, क्योंकि टाइम को डिस्कस करने से ना एक मैं पहले बोल देता हूं और मैं नहीं चाहता हूं कि जो व्यूअर व्यूअर्स हैं वो इस चीज़ में फंस जाएं।
हम्म,
Astrology is only a small part of Gann, ये क्लियर करना जरूरी है। Astrology is a very small small part of Gann, Gann is not astrology.
Okay, okay.
तो बहुत सारे फाइनेंशियल एस्ट्रोलॉजर्स आजकल सब सोशल मीडिया है और लोग आते हैं बोलते हैं ये हो जाएगा, ठीक है, with all due respect, but लोग गलत कहाँ करते हैं मैं उसको भी क्लियर करता हूँ।
हम्म, हम्म, हम्म,
अब देखो सपोर्ट और रेजिस्टेंस तो आपने चार्ट पे बना लिया अपने प्राइस पे, पर आपने रेजिस्टेंस बनाया, से फॉर एग्जाम्पल सपोज करो आईटीसी का रेजिस्टेंस दो सौ रुपया, दो सौ दस रुपया, पर जब दो सौ दस रुपया परसों क्रॉस कर गया तो आप क्या करोगे?
हम्म,
आप उसको शॉर्ट करोगे?
हम्म, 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 हम्म,
नहीं करोगे ना, आप उसको बाय करोगे कि इस रेजिस्टेंस से पार कर गया, आप उसको बाय करोगे।
हम्म,
जो मैंने फील किया है, जहां लोग 99% एस्ट्रोलॉजर्स के संग भी गलती कर देते हैं, और मैं नहीं चाहता हूं कि हमारा हमारा व्यूअर भी उस गलती को करे। जब एक रेजिस्टेंस को क्रॉस कर दिया तो आप बायर बन जाते हो, आप सेलर नहीं बनते हो।
ट्रू.
अब मैं टाइम के टाइम पे आता हूं। अगर मैं आपको टाइम पांच दे दूं normal, which is universal to everyone, जैसे कि सूर्य है, सन यथार्थ है, हम देख पा रहे हैं।
Hmm. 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 Hmm.
There is there are only two planets which we can actually visibly see, sun and moon.
Hmm. Correct. Correct.
तो उसके एग्जिस्टेंस पे किसी को डाउट नहीं है।
Hmm.
बाकी तो आप बोल सकते हो, मतलब नेसेयर्स will say कि नहीं है, ठीक है एस्ट्रोलॉजी होगा, बट मेरे को क्या फर्क पड़ता है, है कहीं।
Hmm. Hmm.
बट सन और मून से तो फर्क पड़ता है, बिकॉज सन के मूवमेंट से ही आप सोते हो उठते हो, मून के मूवमेंट से आपका लो टाइड हाई टाइड होता है, पानी का सारा।
Hmm. Hmm. Hmm.
And if human body is seventy percent water, then definitely your emotions are also controlled by moon.
Hmm.
Sun का साइकिल तीन सौ पैंसठ दिन का, तो तीन सौ पैंसठ दिन में अगर अपने इंपॉर्टेंट डेट निकालें, उसको डिवाइड करें, तो क्या कौन, कौन से दिन हो सकते हैं?
Hmm.
There are four important dates as per W D Gann also and which are natural principles.
Hmm. Hmm.
मैं समझाता हूं आपको। दो इक्विनॉक्स है, दो सॉल्स्टाइस है,
Okay.
ठीक है। साइंटिफिक डेट्स हैं, these are scientific dates.
Hmm.
That these dates are dates where two dates where the night is longest, one, one date when the night is longest, which is December, another day is longest, which is June.
Right. Hmm. Hmm. Hmm.
Scientific.
Hmm. Hmm.
Two dates are in between where day and night are exactly equal.
Hmm. Correct.
That is equinox.
Hmm. Hmm.
Equal, equinox, equal nox, nox is night. So equal night, equal day.
Hmm. Hmm. Hmm.
तो दो natural phenomenon and scientific phenomenon है। तो अब ये चार लाइन ड्रॉ कर लो ग्राफ पे, अपने ग्राफ पे आप अगर हैं तो आप, आप दिखाओ।
दिखाते हैं।
ये सपोर्ट और रेजिस्टेंस है बस, हाँ यही है बस। ये ये लाइन आपने ड्रॉ कर दिया एंड कुछ नहीं है, नेचुरल फेनोमेनन है जो आप महसूस कर रहे हैं। किसी को कुछ समझ में आता है तो समझ में आ जाए, इससे मैं कुछ नहीं बोलूंगा। और ये क्या है, सोलर है। अब देखो, W D Gann western astrology को बिलोंग करते थे। दो ही there are evidence that he came to Calcutta, India and Calcutta to learn Vedic astrology.
Really?
Yes, there are evidences. So in his journey, in his pursuit for this knowledge, he traveled from
Hmm.
US to Greece, Greece to Egypt, Egypt to India and then back. तब उनका वो नॉलेज कंप्लीट हुआ और उसका पूरा साइंस है, तो वो फिर उसको डिटेल्स बताएंगे तो कई साल लग, मतलब कई घंटे लग जाएंगे। तो एनीवे, हम इंडियन एस्ट्रोलॉजी को बिलीव करते हैं।
हम्म।
Indian astrology, Vedic astrology is moon centric.
Okay.
जब हम एस्ट्रोलॉजी करते हैं तो मून से बनाते हैं, और वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी इज सन। और बहुत सिंपल है, देखो आप सन शाइन बोलते हैं ना, उन लोग उन लोग सन शाइन्स बोलते हैं, और उनका सारा सन शाइन जो है वो बीस इक्कीस तारीख के आगे पीछे से कन्वर्ट कन्वर्ट हो जाता है।
हाँ हाँ हाँ, एकदम एकदम।
ठीक है, आप एक्वेरियस, लिब्रा बचपन से अपने देखते आए ना, सन शाइन का देखना है हॉरोस्कोप, तो सन शाइन बीस इक्कीस तारीख चेंज।
हाँ हाँ, करेक्ट,
वो बीस इक्कीस तारीख कहाँ से आया? इसी से आया।
सही है,
बीस इक्कीस तारीख का फेनोमेनन यही है।
सही है।
ठीक है, क्लियर हो गया कंसेप्ट, साइंटिफिक है।
हम्म हम्म हम्म
बट मून साइन का कंसेप्ट अलग है। मून साइन का कंसेप्ट क्या है? वो लूनर साइकिल पे चलता है, और वो भी हम हम सामने देखते हैं, पूर्णिमा, अमावस्या।
हम्म हम्म
कोई आदमी डिनाई नहीं कर सकता इसको। मैं कोई भी चीज ऐसा नहीं बोल रहा हूं कि इससे वो निकालूंगा कोई जार्गन में या कोई कॉम्प्लिकेटेड कोई चीज में, मैं ऐसा चीज बोल रहा हूं जो सामने है, आप उसको डिनाई नहीं कर सकते।
हम्म हम्म हम्म
अब इसी ग्राफ में अगर आप लूनर साइकिल भी डाल दो,
हम्म हम्म। तो मैंने थोड़ा इजी कर रखा है, मैंने एक्चुअली प्लॉट कर रखा है।
हाँ, अब ये प्लॉट हो गया।
हाँ।
अब ये ये मेरे लिए हो गया सपोर्ट और रेजिस्टेंस। अब प्राइस जो ट्रैवल करता है करने दो, मैं क्या करूंगा, मैं उस पॉइंट तक वेट करूंगा ना। आप सपोर्ट और रेजिस्टेंस तक क्या करते हो, वेट करते हो।
हम्म हम्म
तो मेरे लिए एक डेट अगर रेजिस्टेंस या सपोर्ट है और उसको क्रॉस करके दूसरे डेट तक जा रहा है, तो मैं क्या करूंगा, मैं वेट करूंगा। I will wait jolly well and I will see कि वहां पे क्या किया जो आप प्राइस में कर रहे हो, कि वहां तक पहुंचा और फिर प्राइस क्या कर रहा है, उसको एक्सेप्ट कर रहा है, रिजेक्ट कर रहा है। और हम उस टाइम, हम उस, मैं क्या कर रहा हूं, मैं उस टाइम पे जा रहा हूं, मैं उस टाइम तक वेट कर रहा हूं, and I am waiting and trying to see कि प्राइस उस टाइम पर पहुंचकर कैसा बिहेव कर रहा है। मेरे को वहां रिजेक्शन मिलेगा, मैं करूंगा। आप वाई एक्सिस पे ट्रेड कर रहे हो, आप प्राइस का एक बैंड पे रिजेक्शन रिजेक्शन देख रहे हो। मैं टाइम पे कर रहा हूं तो मैं उस दिन के रिजेक्शन को देख रहा हूं। तो मेरे लिए क्या है ट्रेड, क्या अगर मेरे लिए वो दिन है तो वो दिन एक दिन आगे पीछे जो हाई बना उसके हाई के स्टॉप लॉस से मैं शायद सेल करूं, और अगर लो बना तो मैं उसके स्टॉप लॉस से लो लो में बाई करूं। ये हो गया एक normal which is applicable to everything. अब आप बोलोगे सर ये तो हर चीज में कैसे एप्लीकेबल होगा। अब मैं प्राइस पे आता हूं। अब जब प्राइस पे करते हो तो ठीक है, आप there are n number of things, indicators हैं, फिबोनेसी है, आप कुछ भी कोई भी चीज लगाकर आप प्राइस बैंड निकालते हो, ठीक है।
हम्म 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 हम्म
बट एक प्राइस बैंड ऐसा है जो हर आदमी चाहे जितना भी कॉम्प्लिकेटेड चीज यूज करता हो उसके दिमाग में जरूर रहता है, वो है राउंड नंबर्स।
करेक्ट।
तीन सौ एक राउंड नंबर है, चार सौ एक राउंड नंबर है, पाँच सौ एक राउंड नंबर है, और वहां पे जाएगा आपका, भले ही फीबो बोलता है पाँच सौ दस बीस, आप पाँच सौ पे भी अलर्ट हो जाओगे, पाँच सौ को पहले एक्सेप्ट करता है कि नहीं करता।
हम्म ट्रू
ट्रू। तो मैं बोलता हूं कि ये चार जो पहले इक्विनॉक्स और सोल्स्टाइस है उसको राउंड नंबर रख लो, उसको राउंड नंबर रख लो, और उसके बीच में जो फाइनल लाइंस हैं वो 550 भी तो रेजिस्टेंस है।
हम्म हम्म
अगर राउंड नंबर पे आप काम कर रहे हो, मतलब इसको आप रख लो, या तो हजार, दो हजार, तीन हजार, चार हजार रख लो मारुति के केस में फॉर एग्जाम्पल।
हम्म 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 हम्म
और जो छोटे लाइंस हैं उसको आप साढ़े तीन हजार, साढ़े चार हजार, साढ़े पांच हजार रख लो। तो आप तो वहां पे भी जब प्राइस एक्शन ट्रेडर भी तो आके राउंड नंबर्स पे प्राइस एक्शन देख रहे हैं ना उसका।
हम्म
तो मैं मेरे हिसाब से मैं इस इंडिविजुअली इसकी कुंडली नहीं भी निकालूं निफ्टी की, और आपके संग डिस्कस नहीं करूं कि इस, इस, इसका बिहेवियर क्या है, क्योंकि इसका भी एक पर्टिकुलर बिहेवियर है, एक टाइम साइकिल है जहां पर ये आके थक जाता है या एनर्जाइज हो जाता है।
हम्म हम्म हम्म
हर आदमी है ना, आपका आप at at a certain given X and Y parameters, आपका एक एज और आपका एक स्टैमिना और आपका lifestyle X Y Z parameters के ऊपर डिफाइन हो जाएगा कि आप कितना घंटा काम कर सकते हो या किस स्पीड से दौड़ सकते हो, मेरा डिफाइन हो जाएगा।
हम्म ट्रू ट्रू।
वैसे ही स्टॉक का है, सबके लिए यूनिक है, हर स्टॉक के लिए, हर इंडेक्स के लिए, सब चीजों के लिए वो टाइम साइकिल यूनिक है, वो टाइम साइकिल कॉमन नहीं है।
तो यूनिक होगा सबके लिए, तो आप
हम खाली ये बोल रहे हैं कि आप ये जो ये जो कॉमन है वो ये है कि I am I am sure कि विवेक जी रात को तो नहीं दौड़ रहे होंगे, थक गए होंगे, सो रहे होंगे, पर दिन में कितना दौड़ा या दिन में कितने स्पीड से दौड़ा वो आपका यूनिक है, मेरा यूनिक है।
करेक्ट करेक्ट
तो इस दो लाइन के बीच का जो डिफरेंस है ना, या इसका जो इस पर्टिकुलर निफ्टी का जो टाइम साइकिल है या कैरेक्टर है वो यूनिक है, पर फायदा कहां मिलता है या उसका इंपॉर्टेंस कहां बैठ जाता है जब दो या तीन लाइनें एक संग मिल जाती हैं।
हम्म
अगर मैं कहीं आके, जैसे आप आपने एक चीज आपने डिस्कस कर रहे थे, आपने बोला कि मैं सोशल मीडिया पे ज़्यादा एक्टिव नहीं हूँ, बहुत कम हूँ, महीने में एक बार आया, दो बार आया, तीन बार, मैं उसी समय आता हूँ जब मेरे को कुछ इंपॉर्टेंट कन्वर्जेंसेस दिख जाती हैं।
हाँ। हम्म हम्म,
निफ्टी का भी एक फितरत है, से फॉर एग्जांपल निफ्टी, अच्छा समझो ना आप प्राइस एक्शन पे ट्रेडर हो, आपका 1.618 एक्सटेंशन टारगेट जो है वो अगर एग्जैक्टली 502 पे आ रहा है तो आप श्योर हो जाओगे ना 500 रुपया, बहुत 500 रुपया जो है वो राउंड फिगर बड़ा रेजिस्टेंस है,
हाँ। हाँ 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 हाँ
पाँच सौ, पाँच सौ दो रुपया है। और संग में अगर फिबोनाची प्रोजेक्शन के संग अगर कोई दूसरा कैलकुलेशन आपका आता है कुछ भी, I don't know, उसका भी प्राइस टारगेट 498 आ रहा है से फॉर एग्जाम्पल, और 500 राउंड फिगर है, तो आप तो श्योर हो गए कि ये 500 का बैंड तो क्रॉस ही नहीं होना है। मेरे संग भी वही है, आप वाई एक्सिस पे देख रहे हो, मैं एक्सिस पे देख रहा हूँ।
हम्म हम्म
इस, इसका जो कुंडली है या निफ्टी का जो एक पर्टिकुलर बिहेवियर है उससे मेरे को पता है कि एक्स डेज का साइकिल में ये मूव करता है। अब वो एक्स डेज का साइकिल है, सपोज करो 20 मार्च को आ रहा है, 21 मार्च को इक्विनॉक्स है, ठीक है, I am hypothetical, I am saying hypothetical कि 21 मार्च को इक्विनॉक्स है, 20 मार्च को मेरा निफ्टी का साइकिल, बिहेवियर साइकिल आ रहा है, इंडिविजुअल साइकिल, और से फॉर एग्जांपल 19 तारीख या 20 तारीख को पूर्णिमा अमावस्या हो गया, तो I am sure कि अगर कोई यूफोरिया है या कोई पैनिक है इसमें, तो यहां पर तो आके रुकेगा एक बार, यहां पर तो एक बार इसको रुकना जरूरी है, मस्ट है, श्योर है। आप देख लो, आप इसमें इसमें चार्ट में कुछ नहीं है, आप बॉटम देख लो, आप हाई देख लो 2020 का और बॉटम देख लो, कुछ नहीं है, एक दो लाइन ट्राई किया हुआ है। अब आपको क्या करना है, आपको अब प्रॉब्लम क्या होता है, प्राइस एक्शन ट्रेडर और टाइम ट्रेडर में एक मेजर डिफरेंस हो जाता है। <clears throat> We are always against the market. Price action trader जो है वो ट्रेंड के साथ होगा शायद, और we are always against the market.
ji हाँ हाँ हाँ, करेक्ट करेक्ट, यही मैं पूछने वाला था, तो आप तो हमेशा कॉन्ट्रेरियन ही रहेंगे।
I will always be contrarian.
हाँ।
मैं कॉन्ट्रेरियन रहूंगा, एक पॉइंट, एक एक दिन रहूंगा, दो दिन रहूंगा, बट मेरे पास वो स्टॉप लॉस डिफाइंड रहेगा। जैसा मैंने आपको बोला कि लोग गलती कहां करते हैं कि आप आपने ये सोच लिया कि आज एक्स डेट है और आज बाजार को नीचे टर्न करना चाहिए,
हम्म।
दो दिन बाजार नीचे आया या फ्लैट है, तीसरा दिन उसके ऊपर चला गया, पर आप तो बैठे हो।
हम्म। हम्म।
प्राइस एक्शन में भी आप ऐसा नहीं करते हो, फिर टाइम के साथ ऐसा क्यों करते हो?
हम्म। हम्म।
टाइम के साथ लोग खिलवाड़ कर लेते हैं, नहीं ऐसा अभी नहीं, दो दिन और, एक दिन और, तीन दिन और। प्राइस एक्शन में आप करते हो, अगर तीन सौ पांच रुपये आपका रेजिस्टेंस है, आप तीन सौ छह का स्टॉप लॉस डाले हो, तीन सौ सात का है, बहुत ज्यादा कंफर्टेबल कोई आदमी है वो तीन सौ आठ का दस का डाल देगा, बट तीन सौ दस के बाद क्या वो रुका रहेगा? चार सौ रुपये तक थोड़ी ना वेट करेगा।
हम्म।
और आज के दिन में मैक्सिमम लोग, मैं जब सितंबर, लास्ट सितंबर में उनतीस सितंबर का जो लो था अपना दस हजार आठ सौ, जब मार निफ्टी आ गया था एक बार,
हम्म। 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 हम्म।
I went all out. मैं लास्ट मेरे ख्याल से तीन चार महीने से ट्वीट नहीं किया था। I went all out and said कि फाइनेंशियल एस्ट्रोलॉजर्स जो मैं देखा, जो सोशल मीडिया पे जितना आप और हम देखते हैं, everyone was so bearish world over.
हम्म।
वो जो बियरिश था, मैं जाकर बोला सर आप लोग बियरिश मत हो, क्योंकि मेरे को ये दिख रहा था कि वहां से बाजार जो आप आज अपने सामने है, जो सितंबर का बाजार था उनतीस तारीख को दस हज़ार आठ सौ पीपल लोग वापस नौ हज़ार, आठ हज़ार, छः हज़ार की बात कर रहे थे, वहां मेरे को दिख रहा था कि ये बाजार तेरह हज़ार, चौदह हज़ार जाने वाला।
हम्म। हम्म। हम्म।
And I went all out on Twitter and said कि आपको पता भी नहीं है कि बाजार किस लेवल का तेज होने वाला है, और बाजार तेज हुआ।
हम्म। हम्म। हम्म।
बिकॉज देखो टाइम साइकिल में भी अब अपने दूसरा इसके एक ब्रॉडर स्पेक्ट्रम में आते हैं, तो अपने साल को डिवाइड कर दिए।
हम्म।
सी गैन ने क्या किया, गैन ने एक लार्जर टाइम साइकिल निकाला और उसमें बताया कि X years which he called thirty year cycle, thirty year, sixty year, ninety year cycle.
Okay.
ये एक मेजर मेजर एक साइकिल है जहां की चीजें रिपीट होंगी या एग्रीवेट होंगी, दो चीज होता है।
हम्म।
सपोर्ट रेजिस्टेंस को जब आप क्रॉस कर करते हो तो फास्टर राइज आता है, समझना बात को।
हम्म।
तो टाइम में भी वही चीज है कि या तो वो वहां जाके रुक जाएगा, और अगर उस टाइम के ऊपर भी गया और क्रॉस किया तो उसको स्पीड डबल हो जाएगी।
हम्म।
जो अपने breakouts, what is breakout trade या ब्रेकडाउन ट्रेड, आप वहां पर सपोर्ट रेजिस्टेंस लिया या तो रिवर्स आओगे, और अगर उसके आगे चले गए इसका मतलब स्पीड डबल हो जाए।
हम्म हम्म। Correct. हम्म।
टाइम में भी वही है। तो या तो वो इन्वर्शन होगा, या तो वो एक्स्ट्रा स्पीड लेके उसी डायरेक्शन में ज्यादा स्पीड से भागेगा, या तो वो रिवर्स करेगा। तो पहले तो आपको ये डिसाइड करना पड़ता है, जो हम करते हैं या मैं करता हूं, पहले मैं ये डिसाइड कर लेता हूं कि ये साल मार्केट के लिए कैसा है।
ओके।
सबसे इंपॉर्टेंट वो है।
ओके।
अगर मैं अगर मैं जैन पिछले मार्च का क्रैश देख पा रहा था, ट्वीट किया हुआ था, उसके बाद मैं तेजी देख पा रहा था, उसका कारण था it was a year of panic but it was not a year of low prices. आपको समझना होगा, पैनिक आएगा बट साल मंदी का नहीं है, मतलब मंदी का साइकिल नहीं चालू हुआ है।
हम्म हम्म हम्म। वो कैसे पता लगा?
ब्रॉडर साइकिल
जो तीस साल का साइकिल।
जो तीस निफ्ट, जरूरी नहीं है वो तीस साल का साइकिल सबका हो भाई, किसी का अड़तीस हो सकता है, किसी का चालीस हो सकता है, किसी का पच्चीस हो सकता है, किसी का पंद्रह हो सकता है।
अच्छा, तो आप मेजर कैसे करते हैं?
भाई आज मॉस्किटो का लाइफ साइकिल क्या है और शेर का लाइफ साइकिल क्या है, दोनों का सेम सेम तो नहीं हो सकता है।
हाँ हाँ हाँ, अलग अलग है। हाँ, अलग।
आप बोलोगे ये मॉस्किटो पंद्रह साल बाद ऐसा होगा, ऐसा तो नहीं हो सकता, उसका लाइफ साइकिल वैसा है, उस लाइफ साइकिल में आपको डिसाइड करना पड़ेगा।
हाँ हाँ
तो वैसे ही उस इंस्ट्रूमेंट में जब मैं निफ्टी को देख रहा हूं या कोई चीज को देख रहा हूं, आप आज सपोज करो आप कमोडिटी ट्रेड में आप कोई एग्रीकल्चर कमोडिटी को लो, तो आपको पता है उसका लाइफ साइकिल क्या है।
हाँ हाँ हाँ।
अब वो फैमिन कब आएगा या एक्स्ट्रा अबंडेंस कब आएगा, वो एक मेजर टाइम साइकिल पर डिसाइड होगा, दस साल, पंद्रह साल, पच्चीस साल, तीस साल।
हम्म।
बट हर साल आपको पता है उसका साइकिल क्या है, किस साल हार्वेस्ट आएगा, किस साल क्या आएगा।
ट्रू।
कम बेसी आपको निकालना है कि कौन से साल कम होगा, कौन से साल बेसी होगा, इन द सेंस. तो मेरे लिए भी वही हो गया। इक्विटी में मैं देख रहा हूं निफ्टी इस साल ऊपर जाएगा, नीचे जाएगा, सप्लाई डिमांड। आप कॉटन की जब मैं बात कर रहा हूं, सप्लाई डिमांड कम बेसी रहेगा तो सप्लाई डिमांड आ गया। Ultimately whatever we are discussing, we are discussing supply demand.
Correct.
आप वाई एक्सिस पे जो देख रहे हो वो सप्लाई डिमांड ही देख रहे हो, ब्रेकआउट जो देख रहे हो या ब्रेकडाउन देख रहे हो सप्लाई सप्लाई एंड डिमांड है।
करेक्ट।
डिमांड आया, सप्लाई आया, सेम।
हम्म हम्म हम्म।
मेरे लिए भी वही चीज है कि मैं जब देख रहा हूं वाई एक्सिस पे जो देख रहा हूं, एक्स एक्सिस पे देख रहा हूं कि कौन से साल में इसका डिमांड सप्लाई कैसा रहने वाला है, और मेरे को मेरे को ये दिख रहा है कि दो हज़ार इक्कीस में डिमांड ज्यादा है।
कैसे पता लगा?
इंडिविजुअल साइकिल, और मैं वो वो तो वो वो मैं नहीं बोलने वाला हूं कि कौन से साइकिल। सी आपका देखिए, निफ्टी का एक कुंडली है,
<laughs> हाँ, ये मेरे को आपका बात अच्छा लगा कि हर स्टॉक का एक कुंडली है।
हर स्टॉक का एक कुंडली होता है और हर स्टॉक का बिहेवियर अलग होता है और हर इंस्ट्रूमेंट का बिहेवियर अलग होता है।
करेक्ट करेक्ट, ट्रू ट्रू।
अब एस्ट्रोलॉजी को मैं मिक्स नहीं करूंगा, मैं I am not a student of astrology, but जैसा ज्ञान ने बोला है कि आप किस किस दिन से उसका कैलकुलेशन, भाई आज मैं कैलकुलेशन करना चालू करूंगा किसी चीज के भी बारे में, and Gann calculations are mathematical and astrology is also mathematical.
hmm हम्म हम्म
So so मैं देखता हूं कि कहीं ना कहीं तो सिंक में है, और मैं शायद अभी साल डेढ़ साल से कुछ खाली टाइम में एस्ट्रोलॉजी का थोड़ा कुछ रीड कर रहा हूँ, बट इतने सालों से मैं लाइव ट्विटर पे टॉप बॉटम कॉल कर रहा हूँ, राइट है, वो कैसे आया?
हम्म हम्म,
तो अब मैं देख रहा हूँ कि एस्ट्रोलॉजी में भी जाऊँ तो ज्ञान का मैथमेटिकल कैलकुलेशन से कहीं ना कहीं you know all religion lead to same same almighty हो रहा है। मैं ज्ञान से कैलकुलेट करूंगा तो भी शायद एक डेट पे पहुंच रहा हूं, मैं एस्ट्रो पे जाऊंगा तो भी देखूंगा कि वो डेट इंपॉर्टेंट है, और शायद कोई मेरा फ्रेंड मिल जाए हार्मोनिक्स वाला बंदा तो वो भी बोलेगा कि अरे सर हाँ यहाँ पे तो कुछ हो रहा है, क्रैब बन रहा है या बटरफ्लाई बन रहा है, कुछ बन रहा है। इलियट वाला भी शायद प्रोजेक्शन करके बोलेगा कि हाँ। So I try to combine all all are you know, जब अब तो खैर सोशल मीडिया है तो we are friends, so we keep discussing. जब उस तरह का कल्यूजन और कोई वो मिल जाए तो वो सबसे इंपॉर्टेंट बन जाता है। तो लाइफ, आप, आपका जो क्वेश्चन था इनिशियल कि आप कैसे डिसाइड करोगे कि किसका कितना क्या लाइफ साइकिल है, वो उसके कुंडली से आएगा।
हाँ,
जब मैं मैथमेटिकल कैलकुलेशन ऐड कर रहा हूं तो मैं कैसे ऐड करूंगा? निफ्टी कब से लिस्ट हुआ, मेरा ओरिजिन तो वही है
I think करेक्ट करेक्ट करेक्ट,
भाई। आज रिलायंस किस दिन से लिस्ट हुआ, उसका ओरिजिन तो वहीं से है, मैं उसी से कैलकुलेशन करना चालू करूंगा ना।
right.
आप बोलोगे इसका तो होरोस्कोप भी वैसे ही बनता है, वैसे ही बनता है, होरोस्कोप भी उस वैसे ही बनेगा। किस दिन उसका लिस्टिंग हुआ, किस दिन इनकॉर्पोरेशन हुआ, मुकेश अंबानी जी का बर्थ कब हुआ। मेरा गैल कैलकुलेशन में मैं डेट्स ऐड कर रहा हूं तो भी वैसे ही ऐड कर रहा हूं। और मैं देख रहा हूं कि हर, से फॉर एग्जांपल, हर पांच साल, चार साल, छह साल या आठ साल के साइकिल या दस साल, सब अलग अलग कंपनी, उसमें उसका एक अप आ रहा है, अप डाउन आ रहा है, अप आ रहा है, डाउन आ रहा है।
हम्म
मेरा तो काम यही है ना, जितना हिस्ट्री देखूंगा उससे उतना मेरा परफेक्शन होगा आगे का देखने का। जो जैसे ज्ञान ने बोला, आई कैन, ज्ञान का एक कोट है बहुत famous, I can predict for next two thousand years provided I get data for last two thousand years. मेरे को पहले का दो हज़ार साल का दो तो मैं अगले आगे का दो हज़ार साल का बता देता हूं क्या होने वाला है। तो डेटा आपको जितना पुराना मिलेगा उतना आप सामने का देख पाओगे। तो निफ्टी, निफ्टी का, Nifty is not that old data, but Sensex is a very old data.
Hmm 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 hmm
So जब मेरे को ग्रैंडफादर साइकिल, जो कि अभी बहुत फेमस हो गया, बहुत लोग पूछते हैं मेरे से, क्योंकि मैंने एक छोटा वीडियो बनाया था ग्रैंडफादर साइकिल के ऊपर, तो वो जब ग्रैंडफादर साइकिल के ऊपर जब अगर मैं देखता हूं तो मैं फिर मेरे को सेंसेक्स रेफर करना पड़ता है।
हम्म हम्म हम्म
फिर मैं निफ्टी में नहीं, निफ्टी में डेटा अवेलेबल नहीं है।
बिकॉज क्या होता है, आप देखो, आप आप ए आप अब चलो मैं आपको टाइम साइकिल को इलियट से लिंक करके बताता हूँ, थोड़ा इंटरेस्टिंग हो जाएगा।
हम्म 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 हम्म
इलियट में भी क्या होता है, सुपर साइकिल होता तो वही A B one two three four five, फिर फिर एक साइकिल होगा उसके बीच में, वो भी one two three four five होगा।
हम्म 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 हम्म
उसके बाद अभी जो करंट साइकिल चल रहा है वो भी one two three four five और intraday साइकिल में भी one two three four five, ठीक है। आप वाई एक्सिस पे प्राइस का बात कर रहा हूं, अब मैं सेम चीज एक्स एक्सिस में बात करता हूं कि मेरा एक कुंडली इसका है जो शायद चालीस साल का चल रहा है, चालीस साल में इसका behaviour one two three four five complete होगा।
हम्म
इलियट के जैसा आप ऊपर लगाओ मैं नीचे लगाता हूं, एक दो तीन चार पांच कंप्लीट होगा। फिर उसको मैं सपोज करो बोल दिया ग्रैंडफादर साइकिल, वो ग्रैंडफादर का एज, फिर फादर का साइकिल, जैसा आप इलियट वाला आएगा बोलेगा ये फाइव के अंदर भी फाइव होना चाहिए, तो मैं बोलूंगा हाँ है, ग्रैंडफादर का बेटा है, वो शायद नौ साल में बिहेव करेगा, उसके नीचे और एक बेटा है, फिर एक बेटा है। जैसे इलियट intraday तक चला जाता है, हम भी intraday तक जाते हैं। मैं भी आपको बोल सकता हूँ, अगर though I don't specialize in that, but अगर बोलूँ तो ग्यारह बज के ग्यारह मिनट से ऊपर नीचे होगा होगा। आज ज्ञान बोलता था ना कि इतना बजे इतना प्राइस रहेगा, कैसे बोलता था? शायद वो उसके पास था वो फॉर्मूला। तो आप जो चीज एक्स वाई एक्सिस पे कर रहे हो वो चीज एक्स एक्सिस पे मैं टाइम के साथ खेल रहा हूँ, आप प्राइस के साथ खेल रहे हो, मैं टाइम के साथ खेल रहा हूँ, फर्क कहीं नहीं है। और आप जितना मेरे को बोलोगे मैं हर चीज के संग हर चीज को टाइम को संग लिंक कर दूंगा। आप इलियट के संग बोलो चाहे जिसके संग भी बोलो, आप जिस जार्गन में बात करोगे मैं टाइम के संग भी उसी जार्गन में बात करूंगा।
हम्म हम्म सो दोस्तों ये थोड़ा सा <laughs> अपेरेंटली लगेगा कॉम्प्लिकेटेड, बट मैं भी देखिए मेरा काम है इसको और सिंपल करना, तो मैं निकालने की कोशिश करता हूँ और सिंपल तरीके से। तो अच्छा मुझे बताइए ना कि ये तो बहुत ही वास्ट साइंस है, तो अगर एक नॉर्मल आदमी को अपना वाई एक्सेस के साथ एक्स एक्सेस का वर्किंग को चालू करना है तो उसको क्या करना चाहिए? पहला स्टेप क्या है?
सर पहला स्टेप स्टेप ये चार लाइन है, ये इक्विनॉक्स और सोल्स्टाइस का चार लाइन है।
ओके।
आप इसको खाली कुछ नहीं करना आपको, आप जैसे हमने हमने ये ड्रॉ करके रखा है, आप इसको ड्रॉ करके छोड़ दो, आप ट्रेड करो एक्स एक्सिस पे, वाई एक्सिस पे, पर इस चीज को दिमाग में रखो। अब देखो ये चीज अगर आपके दिमाग में होता तो जो मार्च का बॉटम बना आप उसको कैच कर लेते, या कैच करते या नहीं करते, बट कम से कम वह रॉन्ग नहीं होते। और मेरे को ये पता है कि कोई भी प्राइस एक्शन ट्रेडर उस दिन बुलिश नहीं हो सकता,
हम्म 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 ट्रू।
कोई भी प्राइस एक्शन ट्रेडर बुलिश नहीं हो सकता। बट शायद ये लाइन लगा होता तो आप या तो शॉर्ट काट लेते या लॉन्ग कर लेते, लॉन्ग नहीं भी करते तो कहीं हेज कर लेते, कुछ तो करते।
हम्म हम्म
ये एक अलर्ट तो था कि ये एक अलर्ट है।
तो ये तो सूर्य वाला हुआ।
ये सूर्य वाला हो गया, ये सोलर हो गया, जो गैन सोलर करता था।
हाँ। हाँ।
अब गैन का इसके अंदर भी डिविजन्स है तो वो ठीक है, उस पर अपने नहीं जाते हैं। अब अपने आ जाते हैं लूनर साइकिल्स पे, जो अपने यथार्थ पे है। तो आप ये क्या है lunar cycle? Full moon, new moon.
हम्म हम्म हम्म।
Full moon और न्यू मून का डेट्स खाली डाल देना है इसमें और कुछ नहीं करना है।
तो ये ब्लैक वाला जो लाइन डला हुआ है?
ब्लैक वाला जो लाइन है वो न्यू मून का है, अमावस्या, और ऑरेंज वाला लाइन जो डाले हैं वो पूर्णिमा का डाले हैं।
न्यू हाँ करेक्ट। राइट राइट राइट। तो आपके हिसाब से ये सब दिन जो है ट्रैकिंग में होने चाहिए।
तो इसका आप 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 देखिए, आप जब तक आ, आज का जो सोसाइटी है ना वो क्वेश्चन पूछता है, लॉजिक पूछता है, और आज के बच्चे हैं ना वो साइंस पूछते हैं उसके पीछे।
हाँ हाँ हाँ।
उसका आप वो खाली बोलने से नहीं मानूंगा, उसके पीछे का बताऊं। आप एक चीज समझो, human body is seventy percent water,
जी।
इसको कोई डिनाई नहीं कर सकता साइंस से। अमावस्या पे और पूर्णिमा पे लो टाइड हाई टाइड सबसे लीथल होता है, इसको कोई डिनाई नहीं कर सकता।
हम्म हम्म हम्म
क्यों? क्योंकि इट वो चंद्रमा का काम ही है, वो खींच लेता है पूरा पानी को। जब खींच लेता है, जो प्लेनेट में जो पानी है उसको पूरा खींच लेता है, तो मेरे और आपके अंदर का पानी को भी तो खींचेगा, खींचेगा।
हम्म हम्म हम्म।
उसका रिजल्ट क्या होगा? उसका रिजल्ट दिखेगा आपके इमोशंस पे, आपके एक्शन पे। मैं बहुतों को जानता हूं, और अगर ये मतलब ये आउट ऑफ द टॉपिक है, बट आप कल से ये दिमाग में नोट करना चालू कर दो कि से फॉर एग्जांपल आज अमावस्या है, पूर्णिमा, आप देखो आपका behaviour, probably you will be very agitated, you will be very elated, या कुछ ना कुछ ऐसा आपको लगेगा आपके बिहेवियर में। मैं कुछ ऐसा नहीं बोल रहा हूं कि आपको प्रॉफिट होगा, लॉस होगा, ऊपर नीचे, मैं कुछ नहीं बोल रहा हूं, मैं आपके बिहेवियर पे बोल रहा हूं, और वो बिहेवियर पे इफेक्ट होगा। तो अगर वो बिहेवियर पे इफेक्ट होगा, and whatever Y axis you are seeing price is a combination of human emotions at one point particular point of time.
True true
सौ आदमी मिलके खरीद रहे हैं, यूफोरिया है तो प्राइस ऊपर है। सौ आदमी पैनिक में है, they are feeling dull, they are feeling let down, loss या उस तरह का बिहेव कर रहे हैं, प्राइस नीचे। साइंटिफिक है। तो आपको ये लाइन खाली लगा के छोड़ देना है कि उस दिन अगर कोई इस तरह का मूव हुआ जहां की आपको यूफोरिया दिख रहा है, and euphoria is you know pinnacle, pinnacle of all the side, both the sides. मतलब आपको अपर uh, साइड में भी यूफोरिया दिख रहा है और नीचे साइड में भी एक फियर दिख रहा है। बेसिकली हम लोग दो ही चीज का बात करते हैं ना, ग्रीड एंड फियर।
ट्रू
तो ग्रीड का भी यूफोरिया दिख रहा है और फियर का भी यूफोरिया दिख रहा है कि बहुत extra fearful on particular these lines. आप ट्रेड मत करो, आप वॉच करो। I have also watch these things for good eight to ten years. मैंने ट्रेड नहीं किया क्योंकि उस समय मैं भी वो एक you know अलग दुनिया में था, प्राइस पे और सब पे कर, एंड कौन क्या चल रहा है वो सब पे करता था। बट जब से इसका हैंग आया ना, आज के दिन में मैं मैं बिना टाइम देखे कुछ कर ही नहीं सकता। मतलब ऐसा हो गया कि टाइम मैं नहीं देखूं तो मेरे को लगेगा शायद कल ही तो जाके धक्का खाने वाला हूं। जैसे कि आप प्राइस एक्शन पे कर रहे हो और आपने कुछ नहीं देखा और 520 पे ले लिया और कल चार्ट खोलोगे, अरे 524 का तो रेजिस्टेंस था, वहीं से गिरना था।
हम्म हम्म
तो मेरे संग भी वही है, जैसे आप बिना प्राइस और चार्ट देखे नहीं कर सकते हो, मैं बिना ये देखे नहीं कर सकता हूं कि इसका टाइम है कितना, कितना आगे तक जाएगा।
ट्रू। सो ये तो मतलब कॉमन पैरामीटर हो गया, बट जैसा कि आपने
एकदम कॉमन, मतलब एकदम बेसिक, मतलब this, these four lines of sun and these lines, two lines every month, every month there will be two lines, one full moon, one new moon.
right right Right
ये आप खाली वर्टिकल एक्सिस पे डाल के छोड़ दो, and this is applicable to all the charts you see, all the charts you see. Gann has also a parameter of defining prices, which is, uh, through square of 9, which I read. बहुत है, स्क्वायर ऑफ 20 है, there are lot of things, year का कैसे निकालना है, सब चीजें। I read from square of 9, which I was showing you also.
हाँ नहीं ये दिखाइए, <laughs> ये लोगों को दिखाइए कम से कम कि ये क्या मतलब आपने तो निप-
<laughs> See, this is, this is, this is one square of 9 which I am having for last 12 years. ये डिप्लीटेड है, इसमें सेलो टेप लग चुका है, पीछे से ये सेलो टेप दिखेगा खाली, बट सामने से ये स्क्वायर ऑफ 9 है और इसका एंडिंग नंबर जो है वो कुछ 25,000 है।
हम्म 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 हम्म
1 से स्टार्ट होता है ये, ये 1 से स्टार्ट होता है और 25,000 तक है।
हम्म
और मैंने 12 साल पहले इस पे 2 लाइंस ड्रॉ की थे और मैं आज तक देख रहा हूं कि मेरे को नया लाइन ड्रॉ करने का दरकार नहीं पड़ा।
हम्म तो वो लाइन क्या बोल रहा है?
वो लाइन क्या बोल रहा है, देखिए लाइन क्या होता है, ये कुंडली है, ये निफ्टी की कुंडली है।
हाँ हाँ हाँ
मेरे लिए ये निफ्टी की कुंडली है। क्यों? क्योंकि मैंने जो लाइन ड्रॉ किया है वो निफ्टी के स्टार्टिंग पॉइंट से ड्रॉ किया है। स्टार्टिंग पॉइंट किसको बोलते हैं ना, this is, this is again, मतलब आप कहां से स्टार्ट करना चाहते हो, आप, uh, कौन से साइकिल को पकड़ना चाहते हो, वही वाला बात, जैसे आप इलियट में 1 2 3 4 पकड़ना चालू गए तो every point is a starting point, वहां से आप कैलकुलेट कर रहे हो। पर अगर आप राइट पॉइंट नहीं पकड़े हो तो आप राइट डेस्टिनेशन पे नहीं पहुंचोगे।
हम्म हम्म हम्म
वही चीज इसमें है। तो इसमें भी स्टार्ट राइट है, ज्ञान का एक कोट अनकोट है स्टार्ट राइट, तो आपको राइट जगह स्टार्ट करना है अपना कैलकुलेशन।
हम्म हम्म
एंड आई थिंक मैंने, मैंने जो कैलकुलेशन इसमें करके जो निफ्टी की कुंडली बनाई है वो शायद राइट बनाई है, इसलिए 12 साल से जितने मेजर टॉप्स एंड बॉटम्स हैं, and I am emphasising on this, जितने मेजर टॉप्स एंड बॉटम्स हैं वो सारे के सारे उस लाइंस पे हैं।
बाप रे, बिलीव नहीं हो रहा है।
यस, नहीं वो आपके सामने मैंने आपको दिखाया अभी।
आ,
तो वो वो क्या है, उस बिहेवियर मतलब क्या है, वो अपने कुंडली पे चल रहा है। और इसको अभी मैंने ग्रैंडफादर बताया आपको टाइम पे कि मे बी 40 साल हो, 50 साल हो, this, this I treat as a grandfather.
हम्म
देखो ऐसा नहीं है कि मेरे को नया लाइन ड्रॉ नहीं करना पड़े, इस पे ड्रॉ करना पड़ सकता है, वो कब पड़ेगा जब मैं देखूंगा कि कोई मेजर टॉप या बॉटम इस लाइंस को छोड़ के अलग बना, इसका मतलब क्या हुआ कि जैसे एक फैमिली है, फैमिली में एक ग्रैंडफादर है, उसका बेटा है, उसका बेटा है, उसका बेटा है। ऑर्डर किसका चल रहा है? जब तक जब तक ग्रैंडफादर जिंदा है तब तक ऑर्डर ग्रैंडफादर का चल रहा है।
हम्म।
बेटा बिना ग्रैंडफादर को बोले कुछ आगे पीछे कर लिया वो अलग चीज है, बट अल्टीमेटली ऑर्डर्स सारे के सारे फॉलो ग्रैंडफादर के हो रहे हैं। इसमें जो प्राइसेस मार्क हैं वो सारे के सारे उसी लाइंस पे हैं, इसका मतलब वो ग्रैंडफादर आज भी जिंदा है, इसीलिए उसके ऑर्डर्स चल रहे हैं।
हम्म।
जिस दिन मेरे को ये समझ आएगा कि जो हाई या लो बना उसका इस साइकिल से कोई लेना देना नहीं है, I will be forced to believe कि अब कोई दूसरा फैमिली मेंबर आ गया जिसका ऑर्डर चलना चालू हो। मैं बहुत कॉमन लैंग्वेज में समझाने की चेष्टा कर रहा हूं जो शायद व्यूअर्स समझ पाएंगे, कनेक्ट कर पाएंगे, बिकॉज मैं जार्गन्स में बोलूंगा तो नहीं समझ पाएंगे। जैसे फैमिली में ऑर्डर चलते हैं वैसे ही आपका वो सुपर साइकिल इलियट में चल रहा था ना, कैसे चल रहा था? मास्टर साइकिल का एक चल रहा था, उसी का ऑर्डर्स के अंदर, इसलिए बोलते हैं ना लार्जर टाइम फ्रेम पे देखेंगे तो पता चलेगा कि स्लोअर टाइम फ्रेम में कौन सा प्राइस एक्शन ज्यादा अच्छा होगा।
True true.
तो ग्रैंडफादर का टाइम मेरे को पता है, तो उसके नीचे का टाइम मेरे लिए निकालना ईजी है। जब तक वो साइकिल करेक्ट चल रहा है तब तक ये कागज और ये लाइन जिंदा है। जब मेरे को समझ आएगा कि नहीं अब इसमें कोई नया लाइन ड्रॉ करने की दरकार है, इसका मतलब अब कोई नया फैमिली मेंबर इतना बड़ा हो गया जिसका ऑर्डर चल रहा है, and probably the grandfather has died.
Hmm hmm
जो अपने इलियट में बोलते हैं कि सुपर साइकिल, मास्टर साइकिल, जिसको अपने कोडाडिव कैंडल या ऐसा कुछ बोलते हैं, वो खत्म हो गया।
हम्म।
अब जो चालू होगा वो नया चालू होगा। सिंपल है, कोई जार्गन नहीं है। आप किसी भी चीज के संग नेचुरल फेनोमेनन अपने डेली के लाइफस्टाइल के संग उसको आप कनेक्ट करोगे ना तो आप चीजों को बहुत इजीली देख पाओगे। चीज सारी की सारी सामने होती है और बहुत इजीली अवेलेबल होती है, लोग कॉम्प्लिकेट कर देते हैं।
सो दोस्तों, है तो देखिए बहुत डीप साइंस <laughs> और आई थिंक मेरे लिए तो आज एक स्टार्टिंग पॉइंट हुआ है। मैं तो इसमें अब डुबकी मारने वाला हूँ और ज्ञान तो बुक पढ़ूंगा ही, बट उसके अलावा इस पर और डीप जाऊंगा। बट आज का वीडियो में uh, जो ऑब्जेक्टिव था, क्योंकि आप लोग एक नॉर्मल लोग हैं जो टेक्निकल एनालिसिस सीख रहे हैं, चार्ट देख रहे हैं, सब कुछ हो रहा है, बहुत अच्छी बात है, बट एक पर्सपेक्टिव देने का ऑब्जेक्टिव था कि ये जो एक्सिस है इस पर भी ध्यान देना चाहिए, कब प्राइस किस टाइम तक आएगा या जो दिन शायद कुछ होने वाला है उस दिन का सेंसिटिवनेस ये क्रिएट होना चाहिए। तो आई थिंक इस वीडियो से एक वो ऑब्जेक्टिव तो मीट हो गया है।
यस, मतलब ये बहुत बहुत ही छोटा है बट डिटेल्स में हम समझाने की चेष्टा की है। मतलब it could have been explained in a much shorter time, but we tried to explain in a layman's language.
Absolutely. So I think it has really come across very well in a very, very simple language. बाकी देखिए जितना आप फॉलो करेंगे शरद को उतना आप इस साइंस को और पढ़ पाएंगे। और शरद बहुत प्रोएक्टिव है, he is active on social media, Twitter में रहते हैं जब उनको लगता है कि उनको आना चाहिए। बाकी मैसेजेस वगैरह तो देखते ही होंगे। और यूट्यूब चैनल भी आपने चालू किया शरद।
हाँ, बिकॉज क्या हो रहा था कि कई साल से मैं ट्वीट करता हूँ एंड थोड़ा सा मेरा लैंग्वेज हमेशा मिस्टिकल रहता है।
हम्म
मतलब मैं बोल के एक लाइन लिख के चला जाता हूँ, फिर गायब हो जाता हूँ। मैं ट्विटर खोलता नहीं हूँ, मैं खाली ट्विटर खोलता हूँ, मैसेज लिखता हूँ और हट जाता हूँ मैं, because I don't see noise. मतलब मैं देखता नहीं हूँ बाकी क्या लिख रहा है, क्योंकि मेरे को पता है कि मेरे एक्सिस पे कोई नहीं लिख रहा है, जो लिख रहा है वो प्राइस एक्सिस पे लिख रहा है, तो मेरे एक्सिस पे मेरे को कुछ मिलेगा नहीं, मतलब there is nothing to grab. तो उसमें लोगों का, मैंने टॉप बॉटम सारे बताए हैं, बट लोगों का हमेशा ये कंप्लेन रहता था कि सर आप बोलते हो बट कुछ समझ नहीं आता है, आप फिर बाद में आके बोलते हो कि मैंने ऐसा बोला था।
हम्म
तो मैंने यूट्यूब अभी नया नया दो महीना हुआ और लॉकडाउन इफेक्ट है, फ्री टाइम है <laughs> तो शुरू किया है लोगों को समझाने के लिए कि एक्चुअली ये है क्या।
हम्म
It is nothing which is you know कि छुपा हुआ है और कुछ तंत्र नहीं है। एक लोगों का एक ऐसा सोच हो गया है कि ये तो कुछ तांत्रिक टाइप का चीज है, ये तांत्रिक नहीं है, this is scientific, this is purely scientific.
Correct. So Sharad का यूट्यूब चैनल का लिंक भी मैं इस वीडियो के नीचे दे दूंगा, तो आप फॉलो कीजिए और और सीखिए इनसे। और ये साइंस पे मुझे नहीं पता कितने लोग इसमें डुबकी मारना चाहेंगे, पर अगर आप मार सके तो मारिए, अगर लंबे अवधि तक इस मार्केट में रहना है और कंसिस्टेंटली पैसा बनाना है। Thank you Sharad for recording this awesome.
Thank you, thank you.
बहुत मज़ा आया आपके साथ बात करके और आपका फिटनेस का मैं फ़ैन हो गया हूँ। हाँ, ऑलरेडी मैं भी इतना फिटनेस और हेल्थ ओरिएंटेड लोगों को कम्युनिकेट करता रहता हूँ, but I am also deriving inspiration from you, so thank you for inspiring.
<laughs> So I, I, I lead a very disciplined life and I am inspired with my grand, from my grandfather. So दो चीज़ बोलूँगा, शायद आप उस चीज़ को शायद बिलीव नहीं करोगे। मैंने अपने लाइफ में कभी मैगी नहीं खाया, मैंने अपने लाइफ में कभी पैकेट चिप्स नहीं खाया।
अच्छा, वाओ। हाँ, ये
मतलब my grandfather was strongly against this.
सो दोस्तों, जैसा कि हमेशा बोलता हूँ कि वेल्थ तो है इम्पोर्टेंट, बट हेल्थ इम्पोर्टेंट ज़्यादा है। और अच्छा खाएंगे, अच्छा जीवन जिएंगे, लाइफस्टाइल अच्छा रहेगा तो मार्केट भी आपको रिवॉर्ड देगा। ये या
मैं ऐड करूंगा यहाँ पे, अच्छा खाओगे और अच्छा हेल्थ रहेगा तो अच्छा सोच पाओगे, बिकॉज सोच जो है वो पूरे हेल्थ के ऊपर डिपेंड करता है।
या करेक्ट, ट्रू
आप फिर वो अगर आप फिट हो, आप सोच, आप अगर आपका हेल्थ साथ देगा तो आपका दिमाग सही दिशा पे चलेगा।
true, absolutely
That is what is all about yoga and meditation.
true, absolutely. So I hope you like it. आपको पसंद आया होगा पूरा इंटरेक्शन। आप इसको शायद एक बार और देखना चाहेंगे और अपने मित्रों में शेयर करना चाहेंगे, क्योंकि ये देखिए यूनिक कंटेंट है।
आपको मेन स्ट्रीम मीडिया कभी भी इस तरह का कंटेंट नहीं दिखाएगा, बिकॉज ये सब मिस्टेक है। जैसा शरद ने कहा, बहुत हिडन कंटेंट है जो मैं बहुत रिक्वेस्ट करके आप लोगों के सामने लेके आ रहा हूँ, तो इसको लोगों तक शेयर करेंगे। तो शेयरिंग इज केयरिंग। अगर आप लोगों के बारे में सोच रहे हैं तो आप इसको जरूर शेयर करेंगे। Thank you so much for watching this video and remaining part of this initiative. Thank you Sharad once again. Bye bye.